तो आज से करीब छः साल पहले मैंने आखिरी बार अपने चैनल पर गेम पैड का रिव्यू करा था, जो कि क्वांटम का एक गेम पैड था और उसमें ना भाई बिल्कुल तगड़ा रिस्पॉन्स आया था। और उस टाइम की बात जैसे इंडिया से चीता गायब हुए थे ना, वैसे ही मेरे चैनल से गेम पैड का रिव्यू गायब हो गया। मतलब उस टाइम से लेकर अभी तक बिल्कुल एक भी गेम पैड का रिव्यू करने का मुझे मौका ही नहीं मिला। लेकिन फाइनली आज मुझे मौका मिला है इस cosmic byte nebula gamepad को रिव्यू करने का। बहुत टाइम से मेरे पास ना कमेंट्स आते रहते थे इस गेम पैड के लिए, मैं सोचा कि चलो इसको कहीं ना कहीं से अरेंज करता हूँ, जुगाड़ लगाता हूँ। तो फाइनली जुगाड़ लग गया, ये गेम पैड अरेंज हो गया और फिर मैं आपके सामने अब ये रिव्यू लेकर आ रहा हूँ इसका। तो चलो फिर आज के इस वीडियो में मैं फुल डिटेल रिव्यू करने वाला हूँ इस cosmic byte nebula wireless gamepad का। और अगर आप इसको लेने का प्लान कर रहे हो तो बिल्कुल आपको ईजिली मैं हेल्प करूंगा डिसाइड करने के लिए कि आपको इस गेम पैड को परचेस करना चाहिए या नहीं। तो सबसे पहले एट अ ग्लांस में आपको इसके फीचर्स बताता हूँ। तो इसमें आपको बैकलिट बटन्स मिलते हैं जो कि देखने में ना बहुत ब्यूटीफुल लगते हैं, मस्त सा इफेक्ट आता है इसमें। साथ में टर्बो बटन वाली फंक्शनैलिटी भी मिलती है और वायरलेसली कनेक्ट करने के लिए इसमें आपको एक रिसीवर मिलता है और लॉन्ग गेमिंग सेशंस करने के लिए एक सिक्स हंड्रेड एम एच की बैटरी भी मिलती है। साथ में ये game pad Windows, Android phone और प्ले स्टेशन को भी सपोर्ट करता है और एक्स इनपुट और डायरेक्ट इनपुट का भी सपोर्ट आपको इस गेम पैड में मिलता है। अब बॉक्स कंटेंट से स्टार्ट करते हैं। तो बॉक्स में आपको आपका game pad, user manual, wireless receiver, एक micro U S B cable charging के लिए और एक ये छोटी सी सीडी मिलती है। अब इस सीडी का क्या यूज़ है? इस सीडी का कुछ भी यूज़ नहीं है, क्योंकि पहली बात तो आप कोई भी लैपटॉप में आपको सीडी ड्राइव नहीं मिलती तो आप सीडी को वैसे भी नहीं लगा सकते हो। लेकिन लकीली मेरे पास मेरा पुराना लैपटॉप था तो उसमें मैंने लगा कर देखा कि आखिर सीडी में है क्या। तो आप सामने देख सकते हो सीडी में क्या है। सीडी में विंडोज एक्सपी के ड्राइवर्स है। अब विंडोज एक्सपी तो आज के टाइम में कोई यूज़ नहीं करता, तो ये सीडी बिल्कुल यूजलेस है, आपके किसी काम की नहीं है। और इन सब के अलावा आपको एक U S B C O T G adapter भी मिलता है बॉक्स में, जो कि मुझसे तो गुम हो चुका है, लेकिन वो चीज़ आपको मिलती है इस पे बॉक्स में ही पीछे मेंशन्ड है। तो उस ओ टी जी अडेप्टर के थ्रू अगर आप एंड्रॉइड फोन में गेमिंग करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो। अब बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ ना पूरा प्लास्टिक मिलता है और इस प्लास्टिक की क्वालिटी ना बहुत अच्छी है, एकदम गुड क्वालिटी का प्लास्टिक है। और ऊपर की तरफ आपको ना सॉफ्ट रबराइज्ड ग्रिप मिलती है यहाँ पर पूरे गेम पैड में ऊपर की तरफ। तो ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी इस गेम पैड की वो बिल्कुल टॉप नॉच है। और जैसे ही आप इस गेम पैड को अपने हाथ में पकड़ोगे ना तो बहुत ही प्रीमियम फील देता है आपको ये इन हैंड। तो बिल्ड क्वालिटी वाइज तो मुझे इस गेम पैड से कोई शिकायत नहीं और इवन यहाँ पर जो बटन्स है ना उनकी भी बिल्ड क्वालिटी मुझे यहाँ पर काफी सही लगी है। बस यहाँ पर इसका जो ये रिसीवर है ना इसकी क्वालिटी थोड़ी और बेटर हो सकती थी। इसमें ना इन्होंने बहुत चीप क्वालिटी का प्लास्टिक यूज करा है, तो अगर इसकी भी बिल्ड क्वालिटी बेटर होती तो डेफिनेटली काफी अच्छी बात होती। फिजिकल ओवरव्यू पे आ जाए तो इस गेम पैड में आपको टोटल ट्वेल्व न्यूमेरिक बटन्स मिलते हैं, जिसमें कि आपके फोर एक्शन बटन्स हैं, start button, home button, select button है और यहाँ पर फिर आपका ये right trigger, right button, left trigger और ये लेफ्ट बटन। साथ में इसमें आपको ये एट वे डी पैड मिलता है और यहाँ पर आपको इसमें टर्बो बटन वाली फंक्शनैलिटी भी मिलती है और टर्बो बटन का डेमोन्स्ट्रेशन मैं आपको वीडियो में अभी आगे पूरा करके बताऊंगा। साथ में आपको यहाँ पर ये माइक्रो यू एस बी पोर्ट मिलता है इसको चार्जिंग के लिए और यहाँ पर आपको ये नीचे बटन मिलता है इस गेम पैड को ऑन या ऑफ करने के लिए। और फिर आपको मैं यहाँ पर सामने दिखाऊं तो सामने आपको यहाँ पर ये फोर एल ई डी इंडिकेटर्स मिलते हैं, जो कि बेसिकली ये शो करते हैं कि आपने गेम पैड को किस डिवाइस पर कनेक्ट कर रखा है। जैसे कि जब मैंने पी सी पे कनेक्ट किया था तो केवल ये वाली जो एल ई डी है ये ऑन थी और जब मैंने इसको फोन पर कनेक्ट करा तो ये वाली एल ई डी और ये वाली एल ई डी दोनों ऑन हो रही थी।
तो ऐसे करके आपकी ये एल ई डी इंडिकेटर्स आपको इसमें मिलते हैं। साथ में इस गेम पैड में आपको कहीं पर भी हेडफोन जैक नहीं मिलता है हेडफोन्स लगाने के लिए। और साथ में आप इसके ये एक्शन बटन्स देखो तो उसमें ना एक बहुत अच्छा सा ना थ्री डी इफेक्ट आता है। ऐसा लगता है कि जैसे कुछ मैग्नीफाइंग ग्लास लगा हो इसके ऊपर, मतलब ऐसा पूरा एकदम डेप्थ इफेक्ट आता है इसके एक्शन बटन्स में, जो कि देखने में ना बहुत ही प्रीमियम और बहुत ही अच्छा लगता है। कनेक्टिविटी के लिए आपको इस गेम पैड में ये वाला एक यू एस बी रिसीवर मिलता है और इसके थ्रू ही आप इस गेम पैड को अपने पी सी या फिर अपने पी एस या फिर एंड्रॉइड फोन में कनेक्ट कर सकते हो। और इस गेम पैड में आपको कोई भी ब्लूटूथ कनेक्टिविटी नहीं मिलती है, तो इस रिसीवर को ना बहुत संभाल कर रखना, अगर ये गुम गया ना तो आपका गेम पैड किसी काम का नहीं रहेगा। और वैसे मैं ट्राई करूंगा इस गेम पैड की लिंक कहीं से अरेंज करने का, अगर मुझे कहीं मिलता तो वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो इनकेस अगर ये रिसीवर आपसे गुम जाता है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, अगर मुझे ये रिसीवर कहीं और मिल पाया तो।
तो अब मैं आपको इस टर्बो वाले फंक्शन में यूज़ करके बताता हूँ। तो आप सबसे पहले यहाँ पर देखो कि ये जो मेरा कैरेक्टर है ये एक्स से अटैक करता है और अटैक करने के लिए मुझे बार बार इस एक्स बटन को प्रेस करना पड़ता है। और अगर मैं कंटिन्यूसली इस एक्स बटन को प्रेस करके रखूँ तो मेरा कैरेक्टर अटैक नहीं करता है। तो अब मैं क्या करूँगा कि अब मैं इस एक्स बटन को दबाऊंगा और साथ में टर्बो दबा दूंगा। तो अब ये जो एक्स बटन ये टर्बो वाली फंक्शनलिटी में असाइन हो चुका है। तो अब मैं आपको अपना कैरेक्टर दिखाऊं तो अब देखो मैं यहाँ पर एक्स बटन को कंटिन्यूसली प्रेस एंड होल्ड करके रख रहा हूँ तो मेरा कैरेक्टर अटैक कर रहा है। अब मुझे बार बार उस एक्स बटन को प्रेस करने की जरूरत नहीं है। और साथ में ये देखो कि ये जो टर्बो वाली लाइट है ना ये ब्लिंक कर रही है, यानी कि जो बटन मैंने अभी प्रेस कर रखा है वो टर्बो वाली फंक्शनलिटी पे सेट है। और अगर इस टर्बो वाली फंक्शनलिटी को वापस ऑफ करना है तो वापस से वो बटन दबाओ और टर्बो दबा दो। तो आप देख सकते हो कि टर्बो वाली फंक्शनलिटी ऑफ हो गई है और अब मेरा कैरेक्टर इस बटन को प्रेस एंड होल्ड करके से अटैक नहीं कर रहा है। तो इस वाली फंक्शनलिटी को आप डिफरेंट डिफरेंट गेम्स में डिफरेंट डिफरेंट टास्क के लिए यूज कर सकते हो। एक्स इनपुट और डी इनपुट मोड के बीच में स्विच करने के लिए आपको बस इस होम बटन को फाइव सेकंड्स तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना है। और फिर आप देखो कि यहाँ पर एल ई डी ये वाली बंद होगी, ये वाली चालू होगी, यानी कि अब मोड स्विच हो चुका है। और वापस से आपको स्विच करना है तो फिर से फाइव सेकंड्स तक प्रेस एंड होल्ड करके रखना है होम बटन को। और आप देखोगे एल ई डी वापस चालू हो गई तो वापस से स्विच हो गया है।
अब कंफर्ट की बात करें तो इस गेम पैड का जो ओवरऑल डिजाइन है ना वो बहुत ही अर्गोनॉमिक है। और ये चीज़ ना मैंने जब सबसे पहले इस गेम पैड को अपने हाथ में पकड़ा था तभी मुझे समझ में आ गई थी कि मतलब आपको हाथ में पकड़ते ही फील होगा कि बहुत ही कंफर्टेबल है ये गेम पैड। और मैंने इस गेम पैड से अराउंड फोर्टी फाइव मिनट्स तक कंटिन्यूसली गेमिंग करके ट्राई करा और उस टाइम तक ये गेम पैड ना मुझे बिल्कुल कंफर्टेबल लगा है। और इस गेम पैड यूज़ करके आप अपने मोबाइल फ़ोन में भी गेमिंग कर सकते हो। और गेमिंग के लिए मैंने बस एंड्रॉइड फ़ोन में ही इसको ट्राई कर पाया था क्योंकि आई ओ एस डिवाइस मेरे पास कोई है नहीं, तो इसलिए मैं आई ओ एस में से ट्राई नहीं कर पाया। बाकी एंड्रॉइड में तो ये गेम पैड बिल्कुल बढ़िया से वर्क कर रहा था। मैंने एंड्रॉइड फोन में इससे कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल और एसफेल्ट नाइन खेल कर देखा तो एसफेल्ट में तो ये गेम पैड एकदम बढ़िया से वर्क कर रहा था, उसमें कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल में ना ये गेम पैड वर्क नहीं कर रहा था। मैंने गेम की सेटिंग्स में जाकर देखा तो वहां पर गेम पैड का सपोर्ट था, लेकिन फिर भी पता नहीं क्यों ये गेम पैड उसमें सपोर्ट नहीं कर रहा था। और दूसरी चीज जो इसमें वाइब्रेशन वाला इफेक्ट है ना वो केवल आपको पी सी में ही मिलेगा, आपको मोबाइल गेमिंग में कोई भी वाइब्रेशन का इफेक्ट नहीं मिलेगा इस पर। और मोबाइल गेमिंग करने के लिए U S B C O T G adapter आपको इसके बॉक्स में ही मिलता है, जो कि बहुत सही चीज़ है।
और गेम्स में अगर आप ये होम बटन दबाओगे तो आप देखोगे कि ये जो एक्सबॉक्स वाला बार है ना ये पूरा ओपन हो जाता है। तो इसमें आपको सारी वॉइस सेटिंग, साउंड और ये सारे C P U G P U usage और ये काफ़ी सारे फंक्शन मिलते हैं, तो वो आप एक्सेस कर सकते हो।
अब परफॉर्मेंस की बात करें तो मैंने इस गेम पैड को यूज़ करके Spiderman Miles Morales, God of War, W W E two K twenty two, Forza Horizon five, G T A five और फीफा ट्वेंटी टू, ये सारे गेम्स खेल करके देख लिए, क्योंकि यही सारे गेम्स होते हैं जो कि गेम पैड से खेलने लायक होते हैं, तो इसलिए मैंने ये सारे गेम्स खेल करके देख लिए ताकि मैं इन डेप्थ टेस्टिंग कर पाऊँ इस गेम पैड के परफॉर्मेंस की। और इतने सारे गेम्स खेलने की वजह से डिफरेंट डिफरेंट गेम्स में कोई प्रॉब्लम आती है या नहीं तो वो भी मैं आपको बता पाऊँ, तो इसलिए मैंने ये सारे गेम्स खेल करके देख लिए। और सभी गेम्स में जो गेम पैड की परफॉर्मेंस थी वो एकदम बढ़िया थी, मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगी। इतनी गेमिंग करने के बाद भी बिल्कुल एक बार भी कोई भी डिस्कनेक्शन वाले इशू मुझे नहीं हुआ और ना ही कोई इनपुट लेटेंसी का लैग मुझे फील हुआ। जैसे जैसे मैं अपने गेम पैड में कोई भी इनपुट दे रहा था तो तुरंत मुझे गेम पर रिएक्शन दिख रहा था, तो कोई इनपुट लैग वाली प्रॉब्लम भी इस गेम पैड में बिल्कुल नहीं है। साथ में इस गेम पैड में आपको वाइब्रेशन वाला इफेक्ट भी मिलता है, जो कि हर एक गेम्स में ना आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्शंस में ना डिफरेंट डिफरेंट इंटेंसिटी की वाइब्रेशन फील कराता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि स्पाइडरमैन माइल्स मोराल्स है, उसमें आप एबिलिटीज यूज करते हो तो उसमें आपको वाइब्रेशन मिलता है। और जी टी ए फाइव में आप जैसे कार ड्राइव करते हो तो जैसे एक्सीलेटर देने पे थोड़ा सा व्हील स्पिन होता है ना, तो वो भी एक बहुत अच्छे वाइब्रेशन इफेक्ट के साथ आपको पूरा व्हील स्पिन फील कर पाते हो, इतना सही वाइब्रेशन आता है उस चीज का। और फोर्जा होराइजन में भी जैसे मैं गाड़ी को थोड़ी कम स्पीड में कहीं भेड़ रहा था तो वाइब्रेशन की जो स्ट्रेंथ थी ना वो कम आ रही थी, लेकिन मैं गाड़ी को थोड़ी तेज स्पीड से कहीं भेड़ रहा था ना तो वाइब्रेशन की इंटेंसिटी और तेज आ रही थी। तो ये जो वाइब्रेशन का इफेक्ट रहता है ना, इससे आपको गेमिंग में बिल्कुल मतलब एकदम मजा सा आ जाता है। अब बैटरी एंड चार्जिंग की बात करें तो इस गेम पैड में आपको inbuilt six hundred M A H की बैटरी मिलती है, जो कि आपको ऑन एवरेज वही ट्वेल्व आवर्स का बैकअप दे देगी। वैसे ये बैकअप मैंने पर्सनली तो चेक नहीं करा क्योंकि अब इतनी देर तक तो मैं गेमिंग नहीं कर सकता ना, तो इसलिए ये जो क्लेम है ये कॉस्मिक बाइट क्लेम करता है और मेरे ख्याल से आपको इतनी ही बैटरी लाइफ इस गेम पैड में मिल जाएगी। और अगर आप इस गेम पैड की बैटरी को चार्ज करोगे तो ऑन एवरेज वही टू टू थ्री आवर्स में इसकी बैटरी जीरो से हंड्रेड भी चार्ज हो जाती है। और जब आपकी गेम पैड की बैटरी लो हो जाएगी ना तो फिर आपकी जो इंडिकेटर्स है ना, एल ई डी इंडिकेटर्स आपकी गेम पैड के ऊपर, वो ब्लिंक करने लग जाएंगे। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि आपके गेम पैड की बैटरी अब लो हो चुकी है, अब आपको इसे चार्ज करने की जरूरत है। और जब ये गेम पैड चार्ज हो रहा होता है ना तब इसके जो एल ई डी इंडिकेटर्स है वो ब्लिंक करते हैं, तो उससे आपको ये पता चलता है कि आपका गेम पैड चार्ज हो रहा है। लेकिन यहाँ पर एक कैच है, वो क्या है कि जब आप इस गेम पैड को नीचे वाले बटन से ऑन मोड पे करके ही चार्जिंग पे लगाओगे ना तभी वो लाइट्स ब्लिंक करेगी। अगर आप अपने गेम पैड को ऑफ करके चार्जिंग पे लगाओगे ना तो कोई भी लाइट्स ब्लिंक नहीं करेगी। तो इन शॉर्ट बोलूँ तो जब आपका गेम पैड ऑफ करके आप चार्जिंग पे लगाओगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि गेम पैड चार्ज भी हो रहा है या नहीं। लेकिन जब आप गेम पैड को ऑन करके चार्जिंग पे लगाओगे तभी आपको पता चलेगा कि आपका गेम पैड चार्ज हो रहा है, क्योंकि तभी उसकी लाइट्स ब्लिंक करेगी। ये चीज़ ना मुझे थोड़ी सी गलत लगी है इसमें कि मतलब ऑफ करके गेम पैड को चार्ज पे लगाए तब भी एटलीस्ट कोई ना कोई इंडिकेटर तो ब्लिंक करना चाहिए, जिससे कि हमें पता चले कि हाँ भाई हमारा गेम पैड चार्ज हो रहा है। और हाँ, गेम पैड को आप चार्जिंग पे लगा कर भी यूज़ कर सकते हो।
अब कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं जो कि मैंने अपने Instagram और यूट्यूब कम्युनिटी पोस्ट से उठाए हैं और कुछ खुद से भी ऐड करे हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि क्या ये गेम पैड वायर्ड मोड पे भी चलता है? तो नहीं, ये गेम पैड वायर्ड मोड पे नहीं चलता है। अगर आप इसकी चार्जिंग केबल को अपने पीसी से कनेक्ट करके इसे यूज करना चाहो तो ये नहीं चलेगा, ये सिर्फ और सिर्फ अपने रिसीवर के साथ ही चलता है। क्या इसके एक्शन बटन्स की लाइट ऑफ कर सकते हैं? तो नहीं, आप इसके बटन्स की लाइट ऑफ नहीं कर सकते हो। क्या इसमें कोई डिस्कनेक्शन का इशू है? तो नहीं, इसमें कोई भी डिस्कनेक्शन का इशू नहीं है। मैंने इस गेम को काफी सारे गेम्स में टेस्ट करा और टेस्टिंग के टाइम पर मुझे एक बार भी डिस्कनेक्शन का इशू कोई भी फेस नहीं हुआ है। क्या ये गेम पैड प्लेस्टेशन को सपोर्ट करता है? तो इस गेम पैड के यूजर मैनुअल प्लेस्टेशन थ्री तक का तो यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन प्लेस्टेशन फोर और फाइव का मुझे पता नहीं क्योंकि मेरे पास है भी नहीं, तो मैं इसलिए टेस्ट भी नहीं कर पाया। तो थ्री तक का तो पक्का है, थ्री तक का ही सपोर्ट करता है और थ्री का करता है तो मुझे लग रहा है कि प्लेस्टेशन फोर और फाइव को भी सपोर्ट कर ही देगा। क्या इसमें प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स मिलते हैं? तो हाँ, इसमें बिल्कुल आपको प्रेशर सेंसिटिव ट्रिगर्स मिलते हैं। आप ये सामने देख सकते हो, मैंने यहाँ पर टेस्ट करा था तो मैं ट्रिगर्स में थोड़ा सा प्रेशर लगा रहा हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि उतना ही प्रेशर डिटेक्ट हो रहा है। क्या ये गेम पैड एंड्रॉइड टीवी में चलता है? तो हाँ, ये गेम पैड बिल्कुल एंड्रॉइड टीवी में चलता है। और एक बड़ा क्वेश्चन भी मेरे पास आया था कि कॉस्मिक बाइट एरेस अच्छा है या कॉस्मिक byte nebula अच्छा है? तो देखो, एज सच ऐसा कुछ नहीं है कि दोनों से कोई एक पर्टिकुलर गेम पैड ही अच्छा है। दोनों गेम पैड अपनी जगह अच्छे हैं और दोनों ही गेम पैड के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं। अब सभी प्रोज एंड कॉन्स मैं इस वीडियो में बताने बैठूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ऑलरेडी कुछ कंपैरिजन वीडियोस आपको दो दिन गेम पैड की यूट्यूब में मिल जाएंगे और रिव्यू वीडियोस देख के भी आप खुद से डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा गेम पैड आपकी नीड्स को फुलफिल कर रहा है। अब एट लास्ट कौन से यानी कि इस गेम पैड की बुराइयों पर आ जाते हैं। तो मुझे टोटल थ्री कॉन्स इस गेम पैड में नजर आए हैं। तो सबसे पहले जो कॉन है ना वो है इसका ये वायरलेस रिसीवर। इसमें क्या है ना कि ये जो वायरलेस रिसीवर है इसमें ना थोड़ा सा एवरेज क्वालिटी का, मतलब एकदम काम चलाऊ सा प्लास्टिक यूज किया गया है। मतलब कि इस रिसीवर को देख के बिल्कुल भी ऐसा लगता ही नहीं है कि ये एक इतने अच्छे गेम पैड का, ये सोलह सौ सत्रह सौ के गेम पैड का एक रिसीवर हो सकता है। मतलब बहुत सस्ता सा ना एक चाइनीज रिसीवर लगता है ये। और इसकी जो बॉडी है ना ये भी सेमी ट्रांसपेरेंट है। अगर आप थोड़ी सी भी ज्यादा लाइट में इसको देखोगे ना तो आपको अंदर किसके पार्ट्स दिखते हैं। और स्पेशली इसमें ये जो ये दो लाइट्स ब्लिंक करती है ना, जब मतलब आपका गेम पैड कनेक्ट नहीं रहता, आपका गेम पैड आप ऑन नहीं रखते हो, तब ये लाइट्स कंटिन्यूसली ब्लिंक करते रहती है। तो अगर आप एक लैपटॉप यूजर हो और आप गेम पैड यूज नहीं कर रहे हो तो आप ना इस रिसीवर को प्लग इन रख ही नहीं सकते हो, क्योंकि इसकी लाइट ना वो कंटिन्यूसली ब्लिंक करते रहती है ना, तो आपका अटेंशन पूरा वहीं जाता है। तो इवेंचुअली आप इसको निकाल के रखोगे अगर आप गेम पैड यूज नहीं कर रहे हो तो। और दूसरा कौन है कि आपको इस गेम पैड में कोई भी सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं मिलता है। और थर्ड कौन है कि इसमें टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता चार्जिंग के लिए। इसमें चार्जिंग के लिए माइक्रो यू एस बी पोर्ट मिलता है। मतलब टाइप सी पोर्ट तो यार होना चाहिए, क्योंकि आजकल आप देखो तो आपके ईयरफोन से लेकर स्मार्टफोन्स तक सभी में आपको टाइप सी पोर्ट मिलता है, तो वो यूनिवर्सल चीज़ है। मतलब अब आपके क्या है कि आपको गेम पैड चार्ज करने के लिए अलग से इसका वायर लेके घूमना पड़ेगा। तो ये था इस गेम पैड का पूरा रिव्यू। मैं इस वीडियो में कंक्लूजन ऐड नहीं कर रहा हूँ, वैसे तो हर वीडियो में कंक्लूजन ऐड करता हूँ, लेकिन इसमें नहीं कर रहा हूँ कि मैं पहले ही इस वीडियो को बहुत लंबा कर चुका हूँ और ऑलरेडी मैंने सभी चीज़ें आपको इस गेम पैड के बारे में बता दी है, तो फालतू अब वीडियो और लंबा करने से कुछ फायदा नहीं। तो अब आप खुद से डिसाइड कर सकते हो कि आपको इस गेम पैड को लेना चाहिए या नहीं। तो फिर मिलूंगा आपसे ऐसे किसी वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।